हैवान की शक्ल में आए ऑटो चालक एक चौदह वर्षीय नाबालिग लड़की को स्टेशन से सुनसान जगह ले जाता है, उसके साथ दरिंदगी करता है और जब इससे भी उसका मन नहीं भरता तो होटल में ले जाकर फिर उसके साथ दरिंदगी करता है। उस हैवान ऑटो चालक की भूख तो शांत हुई, लेकिन दिमाग से दरिंदगी अभी तक नहीं गई। ये दरिंदा होटल के कमरे से ही फ़ोन करके अपने एक दर्जन से अधिक दरिंदों को वहाँ बुला लेता है। पहले से ही दर्द से तड़प रही वो मासूम कितनों से अपनी इज्जत बचा पाती, क्योंकि होटल में आने वाले एक नहीं, दो नहीं, पाँच नहीं, दस नहीं, बल्कि बारह से चौदह की संख्या में दरिंदों की पूरी फौज थी। जिसके बाद बारी बारी चौदह साल की नाबालिग को 48 घंटे तक भूखी रखकर अपनी हवस का शिकार बनाते रहे। नमस्कार, आदाब, मैं हूं हामिद सैफ़ी और आप देख रहे हैं टाइम 24News। दोस्तों, आज मैं आपको महाराष्ट्र के पुणे शहर की जो सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूं, उसे सुनकर आपका दिल भी जितना दुखेगा उससे ज़्यादा आपको इन दरिंदों पर गुस्सा आएगा। मुश्किल की घड़ी में 14 साल की लड़की ने अनजान ऑटो वाले पर भरोसा कर लिया। उसका ये भरोसा करना उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल साबित हुई और ना सिर्फ भूल बल्कि ज़िंदगी नरक से भी बदतर बन गई। शायद उस वक्त किशोरी ने सोचा भी नहीं होगा कि वो किसी इंसान से नहीं बल्कि हैवान से मदद मांग रही है। ऑटो वाले ने रोती हुई लड़की को देखकर पहले उससे बात की और जब लड़की ने दोस्त के बारे में बता दिया तो ऑटो वाला स्टेशन से बाहर निकल आया। फिर उसके दिमाग में दरिंदगी की एक स्क्रिप्ट पनपने लगी और थोड़ी देर बाद वो फिर से लड़की के पास गया और मदद व सांत्वना देने के नाम पर बोतल से लड़की को पानी पिलाया। इसके बाद कहा कि स्टेशन से कुछ दूर उसका दोस्त है जो उसे मिलने के लिए बुला रहा है। लड़की जब बाहर निकली तब तक नशीली दवा का असर होने लगा तो आरोपी उसे ऑटो में बिठाकर पहले सुनसान जगह पर ले गया और रेप किया और फिर होटल के कमरे में ले आया। यहाँ एक कमरे में लड़की से फिर दरिंदगी की हरकत की गई और फ़ोन करके अपने दोस्तों को वहाँ बुला लिया गया। होटल के कमरे में पहुँचे उन दरिंदों के दिल में ना कोई गुंजाइश थी, ना रहम और ना ही इंसानियत। दोस्तों, अगर उनके दिल में कुछ था तो वो थी केवल हैवानियत। इनकी भूख ऐसी थी जो सिर्फ जानवरों की तरह जिस्म को नोचना जानती थी। इनके सामने वो मासूम लड़की रोती रही, इंसानियत की भीख मांगती रही, लेकिन उस किशोरी को होटल के एक कमरे की चार दीवारी में इन दरिंदों ने बंद कर दिया। इन दरिंदों ने उसके कपड़े उतार दिए। अब वो बिल्कुल असहाय थी, बदन को छुपाना चाहती थी, कभी हाथों से कभी बालों से, लेकिन वो क्या-क्या छुपाती। उससे पहले ही वो दरिंदे इस पर टूट पड़ते। खुद को कितनों से बचाती, क्योंकि वो एक या दो नहीं बल्कि 12 से 14 की संख्या में उन दरिंदों की पूरी फौज थी।
ऐसी फौज जो एक असहाय, एक बेबस लड़की की आबरू लूटने के लिए बेकाबू थी। नाबालिग रोती रही, फिर थक कर बेहोश हो जाती है, लेकिन ये वहशी नहीं थकते और नहीं रुकते। एक के बाद एक उस पर टूट पड़ते थे। एक या दो घंटे नहीं, ये दरिंदगी लगातार 48 घंटे तक चलती रही और उसके शरीर से ये लोग, ये हैवान खेलते रहे। वो भूख से बिलखती रही तो सिर्फ पीने के लिए पानी ही देते थे, खाना तो दूर की बात है। आखिर में उस लड़की के बार बार कहने पर एक दरिंदे ने थोड़ी इंसानियत दिखाई और दरिंदगी की 48 घंटे बाद मुंबई के दादर स्टेशन पर उस लड़की को छोड़ आया। इस लड़की की नरकीय ज़िंदगी का सफ़र यहीं ख़त्म नहीं हुआ दोस्तों। लड़की को एक शख्स ने पुणे से मुंबई के दादर रेलवे स्टेशन पर लाकर छोड़ दिया। इस स्टेशन पर दो सफाई कर्मी मिले। दोनों ने उस लड़की को मदद के नाम पर एक जगह ले गए और फिर 12 घंटे तक उसके साथ फिर से दुष्कर्म किया गया। यहाँ से किसी तरह लड़की निकली और स्टेशन पर आकर एक ट्रेन में बैठ गई। पूरी तरह से सहमी हुई। अब कोई पुरुष को देखती तो भी डर जाती, लेकिन ट्रेन में न जाने कितनों लोगों, कितने लोगों की उस पर नज़र गई होगी, लेकिन किसी ने उसके दर्द को महसूस नहीं किया, ना किसी ने उस लड़की से खाने पीने को पूछा। वो गुमसुम सफ़र तय करती रही और चंडीगढ़ पहुंच गई। यहाँ एक पुलिस वाले की नज़र उस लड़की पर पड़ी। उस पुलिस वाले ने लड़की के दर्द को महसूस कर लिया। उसे हिम्मत देकर चाइल्ड लाइन की महिला अधिकारी संगीता के पास भेजा गया। इस महिला अधिकारी ने जब उस नाबालिग लड़की से, उस पीड़ित लड़की से प्यार से बातचीत की तो उसके दर्द को समझा, तब इस पूरी घटना का पता चल पाया। इसके बाद चंडीगढ़ की जीआरपी पुलिस ने किशोरी के घर वाले थाना वानवाड़ी पुलिस को जानकारी दे चुके थे। इससे पहले ही जब उन्होंने पुलिस स्टेशन में जानकारी दी तो किशोरी के घर वालों को उसी थाने में गुमशुदगी की शिकायत जहां दर्ज कराई थी वहां उन्हें लड़की के मिलने का पता चल गया। अब लड़की की हालत तेज़ी से बिगड़ रही थी, इसलिए 4 सितंबर को ही चंडीगढ़ से फ्लाइट से उसे लेकर मुंबई ले जाया गया। जब उसके परिवार वाले उस लड़की को मुंबई लेकर पहुंचे तो जब उसकी हालत बिगड़ती देखी तो उसे वहां अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसका इलाज किया गया। लड़की के दिलो दिमाग में इस कदर खौफ है कि वो किसी भी पुरुष को देखकर डर जा रही थी। इस घटना के बारे में जानकारी मिलते ही पुणे की पुलिस तुरंत जांच में जुट गई। पुलिस ने रेलवे स्टेशन के आसपास सीसीटीवी की जांच की। पुलिस ने पुणे रेलवे स्टेशन के बाहर और अंदर लगे 100 से ज़्यादा सीसीटीवी कैमरों की कई घंटों तक जांच की। एक कैमरे में लड़की की तस्वीर और ऑटो का नंबर पुलिस के हाथ लग गया। इसके बाद एक आरोपी को पकड़कर उससे पूछताछ शुरू की गई तो कुछ ही घंटों में उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया। इसके बाद एक एक करके पुलिस ने 12 आरोपियों को दबोच लिया था।
दोस्तों, इन दरिंदों ने जो नाबालिग लड़की के साथ दरिंदगी की, वो न सिर्फ इंसानियत और समाज की कमर तोड़ती है, बल्कि आज भी यह साबित करती है कि इस देश में महिलाएं आज भी सुरक्षित नहीं हैं। दोस्तों, मुंबई यानी महाराष्ट्र के पुणे की इस दर्दनाक खौफनाक घटना को सुनने के बाद आप उन दरिंदों को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, जय हिंद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।